जो Sopore Traders Federation थी वो यहाँ पर एक इलेक्टेड बॉडी थी, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन मंजर आम पर आने लगी। रोड शोज़ हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बहुत सारे मामलात हुए। ऐसा क्या हुआ कि एक इलेक्टेड बॉडी जिन्हें आपने वोट कास्ट किया था, 6000 वोट्स इनके वैलेट में है, उसके साथ साथ ये 6000 वोट्स अगर आपके किटी में है तो 6000 वोट जब एक इलेक्टेड बॉडी के पास थी, क्या उन्होंने अपनी उस जो इलेक्टेड बॉडी थी वो प्रॉपरली रन नहीं कर पाई कि यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन को अपने टोज़ पे आना पड़ा? यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन की जो कोर बॉडी है वो इस वक्त मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है और आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन है ये मंजर आम पर क्यों आई है। मेरे दाएं साइड में आ, पहली रो में है, उनका नाम है मोहतरम गफूर साहब। गफूर साहब आज हमारे इस सेशन में मौजूद होंगे। उसके साथ साथ मोहतरम शेख राशिद साहब जो हमारे शो के आज इस शो में हमारे साथ मौजूद होंगे और मेरे बाईं तरफ मोहतरम ज़फ़र साहब जो इस यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन के भी एक अहम रुकन हैं और उनके साथ साथ सईद दाऊद काजी जो इस कोर बॉडी के एक रुकन हैं। मोहतरम शेख राशिद साहब, तो इनसे पहले जानने की कोशिश करेंगे कि आया ये जो यूथ फेडरेशन वाई टी एफ बनने जा रही है कि इसका क्या मंशूर है।
आपके सवाल का मुद्दा मकसद मैं मकसद तौर ही बयान करना चाहूँगा, जो उसका जो आप सुनना चाहते हैं हमसे, तो उसका थीम मैं आपको मकसद ही बताना चाहूँगा कि यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन क्या वजह है कि यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन हम मजबूर हो गए सामने लाने के लिए। जैसा आपको पता होगा कि जो ट्रेडर्स एग्जिस्टिंग ट्रेडर्स फेडरेशन हमारी है, इसमें जो कियास अभी है, तनाज़ा जो है, सभी बखूबी जानते हैं। मुझे उसमें वजाहत करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं वजाहत करना बैठूँ, it it will take rather hours together. मैं मकसद तौर ये आपको बताऊँगा बताना चाहूँगा जो कियास है वो क्यों है, कैसे है, सभी जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उस कियास को ख़त्म करने के लिए हमने पहल की, शुरुआत की, नेगोशिएशन का प्रोसेस हमने चलाया, सभी जानते हैं, बखूबी जानते हैं, आपकी नोट्स में भी आया होगा। नेगोशिएशन हमने दो महीने चलाई, लेकिन दोनों से हमने दोनों फैक्शंस के साथ हमने रब्ता किया और वर्चुअली हमने मिन्नतें उनको की कि इस कियास को ख़त्म करें। लेकिन दोनों में अनापरसी इतनी है, रिजिडनेस इतनी है कि दोनों मसले का हल नहीं चाहते। तो एक यही कह रहा था कि नहीं मुझे उठना है इलेक्शन के लिए, किसी भी सूरत में मैंने उठना ही उठना है, मैंने पार्टिसिपेट करना ही करना है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन उन्हें बार कर रहा है। दूसरा हमारे जो अजीज़ हैं, जो इस वक्त एग्जिस्टिंग प्रेसिडेंट हमारे हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं जी कोर्ट से फैसला आ जाएगा तब सारा डिसीजन कोर्ट ही दे देगा।
जी जी।
तो छः हज़ार दुकानें यहाँ पर है, कम बेश छः हज़ार दुकानें, छः हज़ार ताजरों की कोई वक़्त ही नहीं है इनके नज़र में, यकीन करें आप।
तो मजबूर होके हमने यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन का आगाज़ किया मजबूरी के सबब में। खुद अगर ज़ाती आप हमसे पूछेंगे कि क्या आप चाहते हैं कि ट्रेडर्स फेडरेशन के पैरेलल कोई ऑर्गेनाइजेशन खड़ी हो जाए यहाँ पर, बिल्कुल हमारा जवाब ना होगा। लेकिन इसके बगैर कोई चारा नहीं है। अगर आपके पास कोई सोल्यूशन है, लॉजिकल कोई सोल्यूशन है, परमिसिबल कोई सोल्यूशन है, तो मेहरबानी करके बताएं। सबसे पहले हमारी फोरम होगी जो आपके पीछे चलेगी। लेकिन यकीन करिए सर, मैं जानता हूँ यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन के बगैर कोई चारा नहीं है। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ज़फ़र साहब, आपके पास आना चाहूँगा, चूँकि सुनने में आया है, यानी कि ऑन रिकॉर्ड भी है, हाशिम साहब ने आपको खुले दिल से एक इनविटेशन भेजा था कि आप हमारे साथ आइए और मिल बांट के हम जो सोपोर ट्रेड है इसकी बहबूदी, इसकी बेहतरी के लिए हम काम करेंगे। तो अगर उन्होंने आपको, आप लोगों को खुले दिल से एक इनविटेशन दिया था, क्या वजह है कि आपने उनका इनविटेशन कबूल नहीं किया? अगर कबूल किया है तो आप नाज़रीन तक पहुंचाइए कि वो मामला सारा क्या था, फिर आपने मिल बांट के हाशिम साहब के अंडर काम क्यों नहीं किया?
काजी साहब, जहाँ तक आपके इस सवाल का ताल्लुक़ है तो मैं इसमें इतना कहना चाहूँगा कि थोड़ा मैं पास्ट में जाना चाहूँगा। इसमें एक चीज़ है जो आपको बहुत ज़रूरी समझना है, बहुत ज़रूरी समझना है। वो ये चीज़ है कि जहाँ तक हाशमी साहब ने जो ज़िक्र किया है, तो इससे पहले जहाँ इलेक्शन का जो सिलसिला शुरू होने वाला था, तो मैं समझता हूँ हाशिम साहब की ये दरिया दिली थी, बड़ापन था कि उनने वक्त से पहले जो इलेक्शन का जो बिगुल बजाया, हम बहुत खुश हुए और उन्होंने अपनी जो जो सिंसियरिटी और जो अपना ईमानदारी और अपना जो बड़ापन दिखाया, हम उसके लिए उनका शुक्रिया भी कर चुके हैं। लेकिन दूसरी और अगर देखा जाए तो अभी तक वो अब जो इस वक्त ट्रेडर्स फेडरेशन की जो एक्टिंग कमेटी में वो अभी प्रेसिडेंट बैठे हुए हैं, वो तो अपने हिसाब से मैं लगता हूँ मेरे हमारे हिसाब से दो दो हाथ से वो कुर्सी थामे हुए हैं। तो इस सूरत में उनका ये कहना मुझे लगता है ये सही फ़ैसला नहीं है। तो जहाँ तक हमने जो इलेक्शन के हवाले से जो कियास देखा, जो सूरत हाल रोनुमा हुआ, ताजुर बरादरी के लोग बहुत ज़्यादा मुतासर हुए और हमने काफ़ी वक्त इंतज़ार किया और इंतज़ार के बावजूद हमने नेगोशिएशन का जो प्रोसेस भी चलाया, हमने हर लिहाज से उनके सामने अपना जो वकार, अपना जो हर मामला जो इस हवाले से था, हमने अपना जो हर एक चीज़ कुर्बान कर दिया कि हमें अगर पोर्टफोलियो ज़रूरत होता या हमें इक़्तिदार होता तो हम इस वक्त भी उनकी जो पेशरफ्त है, पेश जो हमारा, जो उनका जो हमारे नस्बत जो हमारा उनकी पेशकश है, हम एक्सेप्ट करते। लेकिन वल्लाह हमें बिल्कुल इक़्तिदार न चाहिए था और न इस चीज़ की ज़रूरत है। हम चाहते हैं कि ट्रेडर्स का भला हो और इस सूरत में हमने जो अभी जो प्रोसेस शुरू किया है यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन के हवाले से, जिसमें चार जून को इनफॉर्मल तरीके से इलेक्शन होने जा रहे हैं, जिसमें हमने अगर हम इक़्तिदार के भूखे होते तो शायद ही हम लोगों को ये कह देते कि हमने फ़लाँ को, ये ज़रूरी नहीं है कि ज़फ़र साहब को या किसी और को मुतय्यन किया है इस अहदे के लिए कि हम इसको प्रेसिडेंट बनाने जा रहे हैं तो आप इसमें शमूलियत फरमाएँ। लेकिन हमारी सिंसियरिटी, डेडिकेशन देखिए, ईमानदारी देख लीजिए, या हम बिल्कुल इक़्तिदार के पीछे नहीं है। हमने इस सूरत में ओपन इनविटेशन दिया है कि जो कोई भी ख्वाहिशमंद ताजिर हो वो इसमें पार्टिसिपेट करें, वो इलेक्शन में बहैसियत प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट आएँ, सामने आएँ और लोग तय करेंगे, ताजिर बरादरी के लोग तय करेंगे कि कौन इसके लिए मुत्तफ़िक है, ये मुवाफ़िक है और उसको वो वहाँ पे सिलेक्ट करेंगे या फिर वहाँ पे इनफॉर्मल तरीके से उसको आगे इलेक्ट करेंगे।
इलेक्ट करेंगे।
तो जहाँ तक हमारा ताल्लुक़ है, हम चाहते हैं कि बिल्कुल ये जो अभी जो मसला सूरत हाल जो पैदा हुआ है, ताजिर जो है सोपोर के अभी काफ़ी ज़्यादा बददिल हो गए हैं। तो हम चाहते हैं कि इस सूरत में कि ये पेशरफ्त जो हम करने जा रहे हैं सिर्फ इस गरज से ताकि कोई सामने आए और ये भाग दौड़ वक्त वक्तन वक्ती तौर संभालें, ताकि जो कियास है वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाए। और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे ताजिर बरादरी के लोग आराम इंशाअल्लाह उनको मिलेगा और इस हवाले से बाहर आएगी।
गफूर साहब, आपसे जानने की कोशिश करूँगा क्योंकि जो राशिद साहब और ज़फ़र साहब ने बात करी, जिस तरह की जो क्यास था, जो इज़्तिराब पैदा हो रहा था, हम उसी के ऊपर कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में ये सारा मामला जो है इसको हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। अब आपसे जानने की कोशिश करूँगा कि एक जो स्टॉक स्टेक होल्डर्स थे उन्होंने आपको प्रस्ताव दिया था एक एडहॉक कमेटी बनाएंगे हम, चीजा कि आप ये यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन बना रही हो, तो ये कहाँ तक सही बात है?
शुक्रिया काजी साहब। नहमदुहु रसूल करीम अम्मा बाद। इस बारे में मैं काजी साहब एक बात बताऊंगा आपको, तफसील में नहीं जाऊंगा तो नटशल में आपको बताऊंगा। ये ऐसी बात हो गई कि एक एक घर में दो दो फैमिली हेड्स, अगर ऐसे चलता, अगर ऐसे ट्रेड चलता, हमें कोई, अगर ऐसे तनाज़ा कोई ख़त्म होता तो हम हम बिल्कुल हम सिद्क़ दिल से उन उसके साथ चलते। मगर जिस घर में मैं कश्मीरी में कहूँगा कि एक ये दो दो खानदार दपान यथ घर ज़ ज़ खानदार आसन वो घर चलने वाला नहीं है। तो इस वजह से जो तनाज़ा है वो तो ख़त्म होने वाला नहीं है, जो कोर्ट का तनाज़ा है, जो उनका वो नहीं होता। एक एडहक बॉडी से अगर ये मसला हल होता तो हमें कोई ट्रेडर्स यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम उनके पीछे पीछे चलेंगे, मगर वो तनाज़ा वहीं रहेगा, एक सिलेक्टेड है, एक इलेक्टेड है, ये चलने वाला नहीं है। ये छोटी सी बात है। ये जो एडहक कमेटी है इन प्रिंसिपल ये ठीक नहीं ट्रेडर्स के लिए। ओवरऑल जो ट्रेडर्स है, ट्रेडर्स को ये होना चाहिए कि उनका कोई फ़ायदा मिले। ये जो यूथ आ रही है तो उनके स्टेबिलिटी के लिए आ रही है, उनके हुकूक के लिए आ रही है। अगर एडहक से कोई काम चलता तो हम उनके पीछे पीछे चलते। ये समझो ऐसी ही बात है कि दो एक ही फैमिली में दो दो ख़ानदार है, दो दो फैमिली हेड्स है। तो इसलिए हमारी मेरी नज़र में जहाँ तक मेरी सोच का ताल्लुक़ है, एडहक बॉडी से कोई मसला हल होने वाला नहीं है, न ताजरों का न कुछ किसी का भी नहीं इसमें हल होने वाला है। तो इसलिए हम बिल्कुल इसको रिकमेंड नहीं करते।
सईद दाऊद काजी, आपके पास आना चाहूँगा और आपसे जानने की कोशिश करूँगा, ये जो लॉन्ग मार्च आपने रिसेंटली यहाँ पर रोड शो किया था, तो उसके पीछे क्या लॉजिक था? वो रोड शो क्यों आपने किया और उसके जो रिपरकशंस आए, ज़रा हमें बताइए कि शेयर कीजिएगा पब्लिक के साथ कि जो लॉन्ग मार्च आप लोगों ने किया, क्या लॉजिक था उसके पीछे?
आपके सवाल का जवाब मैं ज़रूर दूंगा, मगर इससे पहले मैं एक शार बयान करना चाहता हूँ। वक्त तो नहीं है अभी, वक्त भी आएगा। वक्त तो नहीं है अभी, वक्त भी आएगा। मंजिल दूर है, रास्ता भी मुश्किल। धीरे ही सही चल रहे हैं हम, ये कोशिश है गैरत है, नाकामियों का मुजाहिरा नहीं। ये जो रोड शो हमने किया था, इसका मकसद और मतलब एक ही था, पहले लोगों को अवेयर करना कि ये क्या है। दूसरी बात कि हम देखना चाहते थे लोग हमारे साथ है कि नहीं है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने अपनी कीमती टाइम निकाल के हमारे पास आए, रोड शो में वक्त निकाल के हमारे साथ आए, तो हमें भी पता चला नहीं सोपोर के लोग हमारे साथ है। इसका मतलब यही था, इसका मकसद भी यही था कि जो ये रोड शो हो रहा है, क्या लोग हमारे साथ हैं कि नहीं है। और दूसरी बात, हम ये मैसेज देना चाहते थे कि हम सिर्फ बातें ही नहीं करना चाहते थे, हम प्रैक्टिकली वे ये दिखाना चाहते थे, अमली जामा पहनाना चाहते थे इसको इन ए प्रैक्टिकल वे, कि हम सिर्फ बातें ही नहीं कर रहे, हम हाथों से अमली जामा इसको पहन पहना रहे हैं।
पहना रहे बिल्कुल सही बात।
जी जी जी, इसका सिर्फ यही मकसद था और कोई मकसद नहीं था इसका। जी।
शेख राशिद साहब, जो आ, एक और सवाल मेरे जहन में उभर रहा है, ज़रा मुझे आप ये बताइए कि जिस वक्त आपने वोट कास्ट किया, क्योंकि आपके पास एक आ, जो जिनका आपने मंडेट दिया था और जो प्रेसिडेंटलशिप के लिए मजबूत दावेदार थे, जो प्रेसिडेंट बन रहे थे, उनको आपने वोट दिया, ये जहन में रखते हुए कि ये हमारे लिए अच्छा काम करेंगे। और जैसा आप लोग कर रहे हो कि अनसर्टनटी है, इज़्तिराब है, बेचैनी है, इन्होंने सही तरीके से काम नहीं किया, जो भी शॉपकीपर्स हैं जिनके अपने मामलात होते हैं वो ठीक वक्त पर काम उन्होंने अच्छे अच्छे तरीके से ये मामलात हल नहीं किए उन शॉपकीपर्स के लिए। तो जब आपने वोट कास्ट किया तो अब आप कह रहे हो कि रिज़ल्ट अच्छे नहीं आए, क्या आप इस वक्त गिल्टी फील कर रहे हो कि मुझे वोट नहीं कास्ट करना चाहिए था इनके फेवर में?
जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है वोट करने का, मैं गिल्टी फील कर रहा हूँ, not at all. देखिए सर, सीइंग is believing, जो आप आंखों से देखेंगे उस पर यकीन करें। इस वक्त अगर लोग यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन को सामने लाते हैं, ठीक है, यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन को सामने लाने के बाद लोगों को पता चलेगा कि इनमें डिलीवरेंस है या नहीं है। अगर यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन में डिलीवरेंस नहीं है तो इनका बनना, वजूद में आना सब फ्यूटाइल होगा। हाशिम साहब आ गए, मैं ये नहीं कहूँगा हाशिम साहब ने काम नहीं किया, बिल्कुल सही जगह पे सही बंदे आए थे, लेकिन बदकिस्मती की वजह से जो कोविड का पीरियड बीच में आ गया, हाशिम साहब पूरी तरीके से काम नहीं कर पाए, कोई नहीं, क्योंकि वो स्पेस उनको नहीं मिला। इसके लिए लाजिमन आपके मतलब माहौल सही होना चाहिए, डिलीवरेंस।
तो जब, जब यहाँ मेरा सवाल बनता है, ये आप, आप एक तरफ से आप ये भी कह रहे हो कि हाशिम साहब ने सही काम किया और दूसरी तरफ से आप ये कह रहे हो कि कोविड भी आया, उसकी वजह से थोड़े से मामलात पेचीदा हो गए, मुतासिर हो गए। तो फिर अगर कोविड आया, हाशिम साहब ने काम अच्छा नहीं किया जैसा आप कर रहे हो, कह रहे हो, तो फिर कहाँ आपको लग रहा है कि आ, फिर हमें वाई टी एफ मंज़र आम पर लानी चाहिए थी?
किसने कहा हाशिम साहब ने काम अच्छे नहीं किए? किसने कहा सर?
जैसे आपने अभी कहा कि हाशिम साहब ने काम किया और यह भी आपने कहा कि कोविड आया, अगर कोविड आया यानी कि जो बॉडी थी, एग्जिस्टिंग बॉडी जो इस वक्त है, वो अच्छी तरह से प्रॉपरली रन नहीं कर पाई। जब उनके पास इतना टाइम ही नहीं मिला तो आप ये कैसे कह सकते हो कि काम अच्छे से नहीं हुए? वाई टी आपका फिर क्या मकसद था?
As per your question is concerned, it's, uh, it seems rather distorting, so I would like to make it very much clear now before the media. So, जहाँ तक ताल्लुक है मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, क्लियर करना चाहूँगा, and I stand by my statement.
जी जी।
Hashim साहब को जो हाशिम साहब को हमने सिलेक्ट किया, जो हाशिम साहब को हमने मुंतखब किया, वो डिसीजन गलत नहीं था। Just please keep it on record. वो गलत लोगों का डिसीजन गलत नहीं हो सकता, ठीक है। आवाज़ खलक नकारे खुदा होती है, लोगों की आवाज़ अल्लाह की आवाज़ है। तो कैसे कह सकते हैं आपके लोग गलत थे? नहीं, लोगों का फैसला बिल्कुल दुरुस्त था, लेकिन हाशिम साहब ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की डिलीवर करने की।
हम नहीं कह सकते कि हाशिम साहब ने डिलीवर नहीं किया, काम नहीं किया, बिल्कुल किया है काम, लेकिन बदकिस्मती की वजह से माहौल साजगार नहीं रहा। कोविड का जो दो साल का पीरियड बीच में आ गया, हाशिम साहब डिलीवर नहीं कर पाए। लेकिन अब बात आ गई कि हाशिम साहब का टेन्योर जो है वो कंप्लीट हो गया। ठीक, जून में कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जून में उनको कंप्लीट हो जाता है अपना टेन्योर, फाइन। लेकिन उन्हें उन्होंने अपना बड़प्पन दिखाया, उन्होंने अपना आ, क्या बोलते हैं कि करेक्टर दिखाया, ठीक है, उन्होंने अपना खलूस दिखाया और टाइम से पहले प्रीमैच्योर ही उन्होंने इलेक्शन की अनाउंसमेंट की, इलेक्शन बोर्ड को तश्कील दिया, मेंबरशिप का ड्राइव चलाया और वोटर लिस्ट फ्रेम किया, सारा कुछ उन्होंने किया। लेकिन बदकिस्मती यह है कि हाशिम साहब ने सारे काम बहुत अच्छे किए, अल्हम्दुलिल्लाह, दिल को छूने वाले काम किए। लेकिन एक चीज़ बदकिस्मती यह है कि जो उन्होंने टाइम से पहले ही अपना वो आ, क्या बोलते हैं कि वो खलूस दिखाया, वो खलूस उस पर वो परसिस्ट नहीं रहे। अभी वो दो दो हाथों से कुर्सी को थामे हुए हैं। क्यों? ये इट इज़ क्वाइट अनफॉर्चुनेट, क्यों थामे हुए हैं? जो उन्होंने अपना खलूस दिखाया, जो बड़प्पन दिखाया, मैं चाहता था कि वो उस वो अपना बड़प्पन, वो वो अपना वो खलूस उस पर परसिस्ट रहे।
ज़फ़र साहब, छः हज़ार लोग आपके साथ जुड़े हैं, एक बहुत बड़ा यानी कि ये जो ट्रेड सेंटर है सोपोर, एक बहुत बड़ा ट्रेड सेंटर है, यानी कि सरकार के ख़जाने में एक मोटी रकम आ, आप ताजिर बरादरी से जाती है उनके ख़जाने में, क्योंकि इतना बड़ा ट्रेड है आप लोगों के पास और इस ट्रेड को अच्छी तरह से रन कर पाना ये कोई मामूली बात नहीं है। तो आना चाहूँगा मैं अपने सवाल पर कि आइंदा कौन सा लाहे अमल आपने अपनाया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके साथ जुड़ेंगे और आपका मोटिव क्या है, एट द एंड आपका मोटिव क्या है?
जी जी, जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, बहुत अच्छा सवाल है। हम एक प्रोग्राम लेकर आए हैं, चूँकि हम चाहते थे कि हम जो ट्रेडर्स फेडरेशन के इलेक्शन होने वाले थे, हमने भी देखा है पिछले कुछ सालों से ये काम करते चले आ रहे हैं, ऐसी बात नहीं उन्होंने काम नहीं किया है। तो लेकिन हम चाहते थे हम चाहते थे कि कुछ ऐसा हो कि जिसमें सोपोर का भी अच्छा भला हो और उनके लिए काफ़ी काफ़ी राहत मिले। और जिस हिसाब से हम देखते हैं कि दूसरे इलाकों में जहाँ ट्रेडर्स फेडरेशन रन कर रहे हैं, तो हम चाहते थे कि उनसे भी अच्छा काम हम करें। जैसे कि इस वक्त जो सूरत हाल रोनुमा हुआ, इसको मद्देनज़र रखते हुए हमने समझा था कि हम इसमें आएंगे इंशाअल्लाह। जो ये ट्रेडर्स फेडरेशन का जो प्लेटफार्म है ये बहुत बड़ा है और इसको हम इस इंशाअल्लाह काफ़ी ऊंचाई पर लेकर जाएंगे। हम चाहते थे कि इसके ज़रिए, चूँकि इससे मुंसलिक बहुत सारे ताजिर बरादरी के लोग हैं और जिससे अंदाज़ा लगता है कि सोपोर में जितने भी आम लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है बिज़नेस से ही अपना जो रोज़गार से ही मुंसलिक हैं। तो इस सूरत में इस सूरत में इस सूरत में हम चाहते थे कि जो कमी बेशी रही है उन प्रेसिडेंटों को हम कुछ नया करें। और इसी हिसाब से हमने कुछ प्रोग्राम्स बनाए हैं जिसमें हमने जो पहले भी एक अपना जो मैनिफेस्टो पेश किया था, डाक बंगलों में हमने एक मीटिंग की थी इस हवाले से, तो हमने वहाँ पे लोगों के सामने, अपने ताजर बरादरी के लोगों के सामने अपना मैनिफेस्टो रखा और मैं समझता हूँ काफ़ी ज़्यादा लोग उस वक्त जो ताजर बरादरी के लोग थे उन्होंने महसूस किया कि बहुत अच्छा प्रोग्राम है, इंशाअल्लाह हाँ हम इंशाअल्लाह उस पर कायम दायम है और आने वाले दिनों में हम वो अपना मैनिफेस्टो भी लोगों के सामने रखेंगे। और उसमें एक चीज़ आप देखेंगे वो थोड़ा हटके हैं, जैसे कि पिछली जो कमेटियाँ थी ट्रेडर्स फेडरेशन के प्रेसिडेंट्स थे, हमने उनसे हट के कुछ उस पर वर्कआउट किया है और हमने बहुत अच्छा प्रोग्राम बनाया जो आने वाले दिनों में हम लोगों के सामने रखेंगे।
राज साहब, जाते जाते ये सवाल आपसे ज़रूर जानने की कोशिश करूँगा, कहीं ऐसा न हो कि ये जो यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन बनने वाली है ये भी अब कुर्सी के पीछे दौड़ रहे हैं और ये भी कुर्सी पर बराजमान होना चाहती है।
नहीं, इक़्तिदार का सवाल ही पैदा नहीं यहाँ पर होता। It's very much logical and very much clear कि हमने चार कैंडिडेट्स को नॉमिनेट करना है। ज़फ़र साहब की बात ही यहाँ पर नहीं है कि हमने हमारी फोरम ज़फ़र साहब को आगे प्रोजेक्ट कर रही है, बस ज़फ़र साहब ही सब कुछ है। नहीं, हाँ ये ज़ाहिर सी बात है कि हमारी फोरम ने ज़फ़र साहब को मैंडेट दिया है, फाइन, लेकिन उसके साथ साथ हमने तीन और नॉमिनेट करने हैं। हो सकता है लोग किसी और को चुने, तो चार कैंडिडेट्स को मुंतखब करना मतलब इक़्तिदार की बात यहीं पर ख़त्म हो जाती है। रहा सवाल सर, एक मैसेज मैं देना चाहूँगा, अदबन देना चाहूँगा हाशिम साहब को।
जी जी।
यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन को बनने में अभी दो चार दिन है सर। मैं उनसे अदबन इल्तिमास करता हूँ कि खुदारा जो बड़प्पन आपने शुरू में दिखाया वो बड़प्पन अपना इस वक्त भी दिखाएं। आप साइडलाइन हो जाए और यूथ के हवाले करें, एडॉक बॉडी यूथ के हवाले करें, एमिकेबली करें और यूथ को मौका दे ये संभालने का, ट्रेडर्स फेडरेशन की बागडोर संभालने का। और कुछ देर जो ही यूथ संभालेगी इंशाअल्लाह रहमान, मैं पुर उम्मीद हूँ ये जो कियास है, तनाज़ा है, ये भी ख़त्म हो जाएगा।
रिजल्ट बेहतर आएंगे,
डेफिनेटली आ जाएंगे। It will yield you dynamic results. और बड़प्पन इसी में है, इज्जत इसी में है। हाशिम साहब के सुपरविजन के नीचे ही एडॉक चलेगी इंशाअल्लाह रहमान। और ये एडॉक बॉडी अगर साल को चलती है, छः महीने चलती है, उस पीरियड में
यानी कि हाशिम साहब फिर एज पैटर्न काम करेंगे।
हो सकता है वह पैट्रॉन भी काम करें, उसके सुपरविजन, वो हमारे बुज़ुर्ग है, वो हमारे वेटर्न है, उनकी वजह से ही हम यहाँ पर हैं और हमें उनकी ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनको सही सलामत रखे, जितने भी हमारे वेटर्न हैं अल्लाह पाक उन, उनकी सल, उनको सलामत रखे, उनका साया हमारे ऊपर रखें, उनकी वजह से ही हम यहाँ पर हैं, उनकी वजह से ही हम आगे भी चलेंगे इंशाअल्लाह। मैं कहता हूँ वो उनकी द, आ, मतलब नज़र में ही, उनके सुपरविजन के अंदर ही ये एडॉक चलेगी और छः महीने रहेगी, साल को रहेगी, ये इंशाअल्लाह यूथ आगे ले जाएगी, बागडोर संभालेगी ट्रेडर्स फेडरेशन की। और इसी टाइम में इंशाअल्लाह, इस वक्त में, इस स्पेन में ये जो कियोस है, जो तनाज़ा है, ये भी ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। और इसका सारा क्रेडिट हाशिम साहब को जाएगा अल्लाह की कसम। सो मैं अदबन।
राज साहब, क्या मैसेज अब पास ऑन हो जाएगा पब्लिक के लिए, क्योंकि जो इज़्तिराब है, जो बेचैनी है, जैसे मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ आप लोगों को, ये आप लोगों के जो ख़यालात हैं, जो आप लोगों ने अपने ख़यालात शेयर किए पब्लिक के साथ, तो क्या मैसेज जाएगा आपका पब्लिक के लिए इस वाई टी एफ को लेकर?
मेरी मैसेज सबसे पहले ये है, मैं पहले अदबन इल्तिमास करना चाहूँगा हाशिम साहब को पहले, क्योंकि he is the competent man, he has a domain, जो भी करना है सो करना है, हाशिम साहब ने ही करना है, because he has a domain, he is a competent man over there. मैं उनसे गुजारिश करता हूँ जो बड़प्पन आपने दिखाया कि इस टाइम से पहले आपने छोड़ दिया, टाइम से पहला पहले सारे इलेक्शन के जितने भी लवाजमात थे आपने पूरे किए, वो बड़प्पन जो आपने दिखाया उस पर परसिस्ट रहे खुदारा। मैं अदबन आपसे इल्तिमास करता हूँ कि आप साइडलाइन हो जाएं, यूथ के हवाले करें, इलेक्शन ट्रेडर्स फेडरेशन की बागडोर यूथ के हवाले करें छः महीने के लिए, साल के लिए, आप ही आपके सुपरविजन के नीचे ही काम चलेगा इंशाअल्लाह रहमान। और आप देखिए यूथ क्या करेगा। यूथ अगर बड़े बड़े दावे कर रहा है, क्या इनमें डिलीवरेंस है या नहीं? और इस इंशाअल्लाह रहमान वक्त के by the passage of time ये कियोस जो है तनाज़ा है ये भी ख़त्म हो जाएगा। हम भी नहीं चाहते, यकीन करें अल्लाह की कसम, हम भी नहीं चाहते कि ट्रेडर्स फेडरेशन के पैरेलल कोई ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर बने। मगर आ, मेरी बात आप गौर से सुनिएगा और मैं सामीन तक भी ये आ, बात पूछना चाहता हूँ कि अगर ये दो फैक्शंस जो मोहम्मद अशरफ गनाई साहब और हाशिम साहब, अगर ये हल नहीं चाहते तो मुझे खुदारा बताइए क्या करना चाहिए हमें। छः हज़ार दुकानें यहाँ पर हैं, छः हज़ार ताजिर हैं यहाँ पर, क्या हमारा कोई वैल्यू नहीं है सर? क्या हमारे तकाजे नहीं हैं? क्या हमारे मुश्किलात नहीं हैं? किन्हें हम एड्रेस करेंगे, किन्हें बताएंगे सर? तो हमें क्या बत, क्या करना चाहिए, what is the way out, बताइए फ़ी सबीलिल्लाह। मैं सामीन, मैंने इससे पहले भी मीडिया के हवाले से ये बात करी है कि अगर सामीन के आ, मतलब उन उनके पास कोई सोल्यूशन है, कोई एमिकेबल एमिकेबल सोल्यूशन है जिससे ये तनाज़ा ख़त्म हो जाता है, लॉजिकल सोल्यूशन है, परमिसिबल सोल्यूशन है जिससे ये तनाज़ा कियोस ख़त्म हो जाता है, तो यकीन मानिए हमारी फोरम उसके साथ होगी। कोई यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन फिर वजूद में नहीं आएगी, प्रोवाइडेड अगर वैसा कोई सोल्यूशन हमारे हमारे सामने आ जाता है जिससे ये तनाज़ा ख़त्म हो जाता है। लेकिन यकीन मानिए सर, मैं जानता हूँ यूथ ट्रेडर्स फेडरेशन के बगैर इसका कोई रास्ता नहीं है।
आप सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, Youth Traders Federation की जो कोर बॉडी है वो आज हमारे साथ बात बात कर रही थी। जो एग्जिस्टिंग बॉडी है इस टाइम, उन्होंने खुले दिल से उन्होंने एक ऑफ़र दी कि हम कंसेंसस चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम आपके साथ मिल बांट के काम करेंगे। अब देखना ये होगा कि आने वाले वक्त में क्या ये फ्रूटफुल रिजल्ट्स देंगे।